आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। बात करेंगे crypto market के बारे में और साथ के साथ बात करेंगे लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले अगर आप सिचुएशन देखोगे और उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और अभी जो आप crypto market की सिचुएशन देख रहे हो वो अच्छी नहीं है, क्योंकि bitcoin ने रात को अपना नया बॉटम लगा दिया, ज़्यादा नीचे नहीं गया, ठीक है। 15,500 को तोड़ के 15,400 का लेवल दिखाया bitcoin ने हमको। 787 बिलियन डॉलर पे अभी पूरा मार्केट कैप चल रहा है। 1.5% मार्केट डाउन है और bitcoin देखोगे तो 15,816 पे अभी चल रहा है, 15,800 पे लेवल है। और अगर हम यहाँ पे bitcoin का लो देखें तो 15,599 पे देखने को मिलेगा, ठीक है। सब जगह अलग-अलग आपको जो है प्राइस देखने को मिलता है, लेकिन bitcoin ने अपना बॉटम लगा दिया है 15,476, जी हाँ 15,476, मतलब 15,555 को जो लगाया था उसको तोड़ दिया। अभी आप देखो 15,814 हैं और यहाँ पे 16,200 तक के भी हाई हैं और bitcoin तब से जो है कल से ही 15,000 के लेवल पे चल रहा है। bitcoin ने बॉटम तोड़ा है, लेकिन अभी तक ऑल्ट कॉइन्स में ज़्यादा कोई डाउनफॉल हमको देखने को नहीं मिली है, थोड़ी बहुत नमी ज़रूर देखने को मिल रही है, है ना। लेकिन अगर तेरह चौदह हज़ार के लेवल bitcoin के आएंगे तो डेफिनेटली अच्छी खासी आपको जो है डाउनफॉल देखने को मिलेगी ऑल्ट कॉइन्स में। Ethereum 1100 डॉलर पे चल रहा है पूरा, B N B coin two fifty five dollar पे। इसके अलावा X R P Ripple zero point thirty five, zero point thirty Cardano zero point zero seven five पे, डॉज कॉइन और 0.79 पे पॉलीगॉन मैटिक। अगर आप देखो थोड़ा बहुत यहाँ पे जो है नमी हमको अभी फ़िलहाल देखने को मिल रही है ऑल्ट कॉइन्स के अंदर। और अगर आप देखो ट्रॉन 13 नंबर पे आ चुका है, शिबा इनु 14 पे चल रहा है, eight five, zero point five time zero eight four five की सीरीज़ के साथ चल रहा है शिबा इनु। उसके साथ 15 नंबर पे आ चुका है लाइट कॉइन। लाइट कॉइन के जलवे दिख रहे हैं, धीरे धीरे ये कॉइन नीचे से ऊपर आ रहा है और हो सकता है जब ये टॉप 10 में रहता था अब ये आपको फिर से टॉप 10 में देखने को मिल जाए, अपनी जगह बना ले, है ना। तो मार्केट अभी और भी नीचे जो है जा सकता है, ठीक है। अ, तो बिल्कुल अगर आप देखोगे bitcoin ने यहाँ पे कल रात को ही जो है 15,400 के लेवल को भी टच कर लिया, जो एक 15,555 मतलब 15,555 का जो एक लेवल बिट-, bitcoin ने अपना बॉटम लगाया था उसको ब्रेक कर लिया और इसको ब्रेक कर लिया। अभी भी 15,700 800 पे चल रहा है, तो डेफिनेटली 14,000 13,000 bitcoin भी जल्दी हमको दिख सकता है। इसको भी तोड़ने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगा, ठीक है। हो सकता है हम पहले थोड़ा ऊपर चले जाएं, 16,000 16,500 इस रेंज में भी चले जाएं या 17,000 के पास चले जाएं, है ना। मार्केट में उल्ट पलटी भी मार सकता है, लेकिन वहाँ से सीधा नीचे आ सकते हैं फिर से, है ना। तो इस तरह की सिचुएशन भी हो सकती है। अगर आप ट्रेड ले रहे हैं ऐसी सिचुएशन में तो थोड़ा सोच समझ के लीजिएगा, बहुत ज़्यादा रिस्क है इस, इस टाइम पे अगर आप ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है। तो मार्केट के अंदर ना इस टाइम पे बहुत कुछ चल रहा है। अगर हम माइनर्स की बात करते हैं, bitcoin माइनर्स की, उनके भी जो अगर आप देखें होल्डिंग्स हैं वो भी उन्होंने काफ़ी अच्छी सेलिंग की है और इस टाइम पे काफ़ी अच्छे लो लेवल पे आ चुकी है वो भी, है ना। तो bitcoin माइनर्स के भी सेंटीमेंट अच्छे नहीं है इस टाइम पे। Warning, bitcoin could tank to five thousand dollar in another domino after F T X and the fall of crypto lender like BlockFi and Genesis beside resume miner selling could lead to strong. तो मतलब जो माइनर्स के सेंटीमेंट अच्छे नहीं है वो भी bitcoin में एक अच्छा खासा जो करेक्शन है वो ला, ला सकते हैं। और अगर आप ऐसे ही अगर आप देखो ब्लॉकफाई के बाद Genesis beside resume miner selling selling could lead to strong price correction in bitcoin. Next update है यहाँ पे Binance की तरफ से। Binance says it will hire 600 by year end and bring total employees to 8000, है ना। अगर आप देखो इस बियर मार्केट के अंदर बहुत सारी एक्सचेंजेस क्या कर रही हैं, आप ले ऑफ कर रही हैं, अपनी वर्कफोर्स को कम कर रही हैं। लेकिन Binance एक ऐसी एक्सचेंज है, the world largest crypto currency exchange, wants to grow even bigger as it seek to hire 600 more employees by the year end of end of the year. इस साल के एंड तक जो है 600 एम्प्लॉयज़ को और हायर करेगा Binance. टोटल जो वर्कफोर्स हो जाएगी Binance की वो 8000 हो जाएगी। ये आप Binance इजी का ट्वीट देख सकते हो, then and now, है ना। At the time of this tweet Binance had five hundred and nine, five thousand nine hundred and people, मतलब 5900 पीपल हैं। टुडे वी हैव 7400। जब ये ट्वीट किया था अगर आप देखोगे 15 जून को, तब 5900 थे, अब 7400 हो चुके हैं। और टारगेटिंग 8000 और 100 बाय एंड ऑफ ईयर, मतलब 8000 या उससे ऊपर करना है टारगेट। मार्केट में ये एक ऐसी एक्सचेंज है जो एम्प्लॉयज़ को हायर कर रही है, अपनी वर्कफोर्स को बढ़ा रही है इस बियर मार्केट के अंदर भी, घटा नहीं रही है, है ना। तो नंबर 1 एक्सचेंज है, डेफिनेटली यहाँ पे हायरिंग भी देखने को मिले, है ना। मार्केट के ऊपर ना एक तो आप देखो एफ टी एक्स का कोलैप्स हो गया, उसके बाद एक और खतरा मंडरा रहा है, वो है Genesis. और ये Genesis अगर आप देखो, crypto, crypto lender Genesis says no plan for plans to file bankruptcy imminently, है ना। तो अभी यहाँ पे इसका कोई प्लान नहीं है कि ये भी जो है फाइल करे दिवालिया के लिए, मतलब कि हम भी दिवालिया हो चुके हैं, है ना। लेकिन ये भी खतरे की घंटी बजा रही है मार्केट के लिए, है ना। ये भी एक बैड इम्पैक्ट डाल सकती है मार्केट के ऊपर Genesis, क्योंकि इसका भी कनेक्शन कहीं ना कहीं एफ टी एक्स, अलामेडा, ये सब चीज़ों से था और इस पे भी इम्पैक्ट पड़ा है। और ये अगर कहीं ऐसा फाइल करती है तो डेफिनेटली फिर से crypto मार्केट पे एक बैड इम्पैक्ट पड़ने वाला है। और अगर आप देखो Genesis receive over one billion dollar worth of F T T from Alameda F T X in last 3 month. तो इसको यहाँ पे जो है एफटीटी मिले थे, वो भी one billion dollar worth of जो एफटीटी हैं वो भी अलामेडा से, ठीक है। तो मतलब सारा कनेक्शन एफटीएक्स अलामेडा के साथ इसका भी जुड़ रहा है और ये भी अब जो है खतरे की घंटी बजा रही है मार्केट के लिए। अगर इसके साथ कुछ होता है, ये भी अगर बैंक्रप्सी के लिए फाइल कर देती है तो डेफिनेटली फिर थोड़ा बहुत जो है मार्केट पे इम्पैक्ट हमको देखने को मिलेगा, बैड ही इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट अपडेट आ रही है, Federal Reserve Bank president says entire notion of crypto is nonsense, है ना। एक तरह से पूरी crypto को यहाँ पे जो है, जो प्रेसिडेंट हैं Federal Reserve Bank of Minneapolis, है ना, और says crypto exchange FTX is not one fraud company. और यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो crypto है, entire notion of crypto is nonsense, है ना। तो बहुत सारे ऐसे भी स्टेटमेंट्स हमको देखने को मिलते हैं crypto को लेके। Not useful for payment, no inflation hedge, no scarcity, no taxing authority, just a tool of speculation and greater fools. ये इनका स्टेटमेंट आया है crypto को लेके। नेक्स्ट अपडेट है एलपीटी को लेके। Livepeer now on top 10 purchase token among 500 biggest Ethereum whale in the last 24 hour. पिछले 24 घंटे में 500 बड़ी Ethereum वेल्स ने Livepeer एलपीटी को भी खरीदा, तो थोड़ा सा Livepeer के ऊपर भी नजर रखें। तो आपको पता है इन दिनों Ethereum काफी अच्छा जो है डाउन चल रहा है because of एक तो एफटीएक्स का जो ड्रेनर है, एफटीएक्स ने Ethereum के साथ क्या किया, मतलब जो हैकर था जिसने है ड्रेन किए थे वॉलेट्स को, है ना। और Ethereum large whale holding 10.9 million dollar से लेके 1 billion dollar worth have added nine lakh forty seven thousand more Ethereum yesterday worth 1.3 billion dollar. मतलब पूरा पूरा 1 बिलियन डॉलर के जो Ethereum है, और this is the fifth largest single day add in the past year. और Ethereum को यहाँ पे कल इस वेल ने, अगर आप देखोगे यहाँ पे अपने वॉलेट के अंदर, आ, ये लार्जेस्ट वेल है और यहाँ पे नौ लाख forty seven thousand Ethereum add किए हैं इसने अपने वॉलेट के अंदर, जिसकी वैल्यू है 1 बिलियन डॉलर की। तो Ethereum के प्राइस ड्रॉप के साथ साथ वेल ने भी यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक्शन लिया Ethereum को लेके। जो बड़ी वेल्स हैं Ethereum की, नौ लाख सैंतालीस हजार Ethereum, बहुत बड़ा नंबर होता है, पूरे पूरे 10 लाख Ethereum जो है यहाँ पे ऐड कर लिए इस वेल ने। ऐसे टाइम में Binance के जो सीईओ हैं उन्होंने बड़ा स्टेटमेंट दिया bitcoin को लेके, कहा कि bitcoin is not dead, never has और नेवर will, है ना। bitcoin ना डेड हुआ है, ना डेड हुआ था और ना डेड होगा, है ना। ये बहुत बड़ी बात है, मार्केट के अंदर ऐसे स्टेटमेंट की जरूरत है। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे आर्थर हायस जो बिटमेक्स के CEO warn investor against crypto company without proof of reserve, है ना।
अगर आप देखो जिन्होंने अभी तक अपनी जो है प्रूफ ऑफ रिजर्व शो नहीं किया है, प्रूफ ऑफ रिजर्व पब्लिश नहीं किया है, है ना। अगर आप अगर देखो यहाँ पे author has caution customer against investing in custodians that would not publish a proof of reserve audit. ये एक बहुत बड़ी बात है कि बहुत सारी एक्सचेंजेस ने अपने प्रूफ ऑफ रिजर्व है जो है ट्रांसपेरेंसी दिखाई है, लेकिन अभी बहुत सारी एक्सचेंजेस ऐसी हैं जो यहाँ पे कुछ ना कुछ कर रही हैं कि ये है वो है, है ना, मतलब एक्सक्यूज़ जो है देखने को मिल रहे हैं। तो थोड़ा सा उन एक्सचेंजेस से भी थोड़ा बच के रहें जो प्रूफ ऑफ रिजर्व यहाँ पे क्लियरली आपको जो है नहीं दिखा पा रही हैं, नहीं ट्रांसपेरेंसी दिखा पा रही हैं, वो थोड़ा यहाँ पे रिस्की हो सकता है उन एक्सचेंजेस के लिए। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है Uniswap को लेके। Uniswap now on top 10 purchase token among 500 biggest BSC whale in the last 24 hour. पिछले 24 घंटे में Binance स्मार्ट चेन की जो 500 बड़ी वेल्स हैं उन्होंने Uniswap को भी खरीदा है। तो एलपीटी को खरीदा 500 वेल्स ने, Ethereum वेल्स ने, और Uniswap को खरीदा यहाँ पे 500 बड़ी बीएससी वेल्स ने। तो ये थी कुछ अपडेट्स। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। Genesis का एक खतरा मंडरा रहा है, crypto माइनर्स जो हैं यहाँ पे वो भी उनके सेंटीमेंट भी ठीक नहीं चल रहे, तो मार्केट के सेंटीमेंट बिगड़ सकते हैं। थोड़ा अभी मार्केट पे नज़र रखें, नीचे जाता हुआ दिख सकता है, हो सकता है थोड़ा पहले ऊपर चले जाएं और फिर सीधा वहां से एक डंप लग जाए, इस तरह की चीज़ें भी देखने को मिल सकती है। तो ट्रेड बहुत रिस्की है इस टाइम पे, है ना। तो आगे जो अपडेट रहेंगी आपको हमारे टेलीग्राम Twitter पे ही मिलती रहेंगी, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, ठीक है। किसी भी crypto में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।